एक बच्चे की जीवन में उसके माता-पिता की परवरिश उसकी पूरी उमर में काम आती है नमस्कार दشको स्वागत है आप सभी का आप की अपने स्वागत करते हैं वहारे आज के गेस्ट और सीनियर प्रवेंड मास्टर दीप्ती नदेलामा थी प्याइब कड्रों सब्सक्राइब and Sun कर रहे हैं इसकोटूल के बारे में जिजस्श का मतलब अյ वो बच्ची जो school जाने में आनकानी करते हैं, school जाने से इंकार करते हैं और parents को काफी तकलीफ उस मामने में जहिलनी पड़ती है तो चलिए इसी पर सवाल के जवाब जो है वो माम से जानते है माम सबसे पहले तुम्हें यही जानना चाहूंगी कि क्यों एक बच्चा स्कूल जाने से मना करता है अब बात कर रहे हैं छोटे बच्चों के बारे में जो 5-6 यह वो क्यों स्कूल जाने से सबसे पहले मना करना चाहेंगी यही प्रश्न करने से हमें जवाब मिल जाएगा हमें भी जैसा कहीं पर भी हमें जाना है एक जगा जाने से वहाँ जाना है हम चलेगे हमें पिर कहीं जगा पर हम सोचेंगा अच्छा वहाँ जाना जरूरी है में जहां पर मुझे अच्छा लगेगा वहां मैं जाना चाहती हूं जहां अच्छा नहीं लगेगा वहां नहीं जाना चाहती है यह हर एक इंसान का यह नैचरल है राइट सो बच्चे को गर पर एक एट्मोस्फियर जो मिलता है अपनी जगा पर खेलना खूदना वो जो फ्रीडम है वो सब चीजे है कहीं ना कहीं उसको लगते वह वहां पर नहीं मिल रहा है यह बच्चे का प्रश्न अपने उठाए तो उस टैम जो कमपड़बल्टी या जो फीलिंग अपना फीलिंग से फीलिंग यह सब चीजे बच नहीं है और केलने खूदने के लिए नहीं मिल रहा है रिस्ट्रीक्षंस अश्थ्ट्रिक्षंस आपब उखे बोलते हैं वाबी यह सुचक्टकर से अब ज्यादा बोलते हैं मैं हमेशे एक टॉली यह बखोंक नहीं मतूरता कि wed Circle कर रहा है तो बहुत ज्यादा बोलते हैं बोलने सिर्में हाराम से बैट कि पहले सुन ऑख चिला के बोलता हुं गया से आने की अवरanska को ขुल खोलने हैं। मुर्ट था नीच को देखती हुं तो अश्पर में द्बौत करता है वह एक तम्हें औल रहा है फिर मैं पूती हो उससे कि बच्चे क्या हो रहे हैं आप लोग class में बात करते ह। नहीं इस अधिन्या हम जैसे निकलेंगे हम चिलाते हैं पले बच्के का energy flow है वो एक्स्प्रेस करते हैं चिला के रो के मि बोडिyect इसंद्प्रेस करते हैं बॉड् से लेट के हाथ पेर से अपनी रोना दोना हाथ बॉडी से निकाल कर वो फ्री होजाते हम क्या करते है रोना दोना आते हैं कोई देखतू रहे करके आंसू भी आने नहीं देंगे वो अंदर सबकॉंशेस अंकॉंशेस लेवल तक हम दवा लेते बच्चे निखाल देते बॉड़ी को यूज करकर राइट सो वो बच्चे हमेशा हर लेवल पर अपनी बॉड़ी को यूज करते हैं तो यह चिलाना है वो नैच्रल प्रॉसे जो है वो दब जाती है स्कूल में यह नहीं कि चारीज बच्चे एकदम से चिलाएंगे तो मेडम बाग जाएगे क्लास में ब्रैक्टिकल ली हम बात करेंगे तो बटो क्या रहा है फिर गर पर आने कि उसको स्पेस दे दो कहीं सारे फैमली इसमें बच्चे बात चिला के ब कि था प्र Collect कष्चे को बच्चे को हग करती थी प्यार करती थी वाओ मैम करनी जाएट सेकंंड क्लास में आने कि बाद दूसरे बच्चे को भी चिला रहे तो यह डर जाते तो मैम चिलाती है तो घर लगता है नहीं जाना है मुझEE यह सबदमे की शुरुआत हो जाती है किस तो वह रोज बच्चों को पढ़िशान करते हैं कई बच्चे होते है उनके साथ पैरेंस क्या करते हैं मिश् ideal है स्पॉछ सब्रeश को सब्सक्राइज रूटीन बना दिया अलए ट्यूशन जाना है तो बाउंडरी इन बते हैं कर एक काम की तरह दिखाना बंद करें पहले यह स्टार्टिंग से ही बीज डालने से पहले ही ध्यान रखेंगे तो इजी रहेगा क्योंकि मेरी डॉटर उसने बोला टेंथ क्लास के बाद मुझे अब नहीं पढ़ना है मुझे तुड़ा गैप चाहिए मुझे समझ में नहीं मैं खर क्या रही हूं उसका बेरी जन्यून कॉश्ण के तो ले सब्सक्राइब करने के बाद फिर वो एक साल पूरा उसने गैप लिया हम से इतना क्लियरली बैटके उसके बात किया ममा सब्जेक्ट इतना वंडर्फुल होती है जैसा वो साइंस ले लो मैट्स इसको बेस लेकर ये पढ़ना है इसकी जो मजा है इसकी अपना जो टेस्ट है उसको लेने के लिए हमें किसी ने बताया भी नहीं हम वोन्रफुल कोशन था उसका सबसे पहले तो पेरेंट्स को सभी को यही है कि जब बच्चा जब खेल रहा होता है केलते वक्त बीच में कॉपी और पैन ले आईए फटा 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 एबी सीडिया एज की अकॉर्डिंग घृसर करла हुशा करना है हम क्या करते तुम अभी सुबह से पड़ाई नहीं किया ना अभी पढ़ाई कर लो केल बंद यानी सपरेट करके केल और पढ़ाई को सपरेट करके एक कहीं बार हमारा लेंग्विज के दोरा बच्चे को यह सिकाते हैं पढ़ाई को भी पढूश् देना चाहते हूं वो नहीं लेगा आप क्या बोल रहे हो उसकी आसर पढ़ रहा है वहां पर उसको इसलिए सबसे पहले education क्या है एक तो पहले तो education पूरा educational system बदलने के लिए व्यास महामुनी जी ने पूला है वो ओक ही रहेगा पी एससे में सारे पिरमिड मास्टर रडी हो रहे हैं पिरमिड स्कूल की immediate requirement है सोसाइटी में ने एवाल वूर सोल सालरडी उत्रा हो है बच्चे की रूप में वह सब स्कूल में education के साथ वह पिट नहीं हो पा रहें तो यस मैं उस लेयर को अभी फिलाल साइड पर रख कर मैं जनरल बात कर रही हूं सोसाइटी की लेवल पर जो आम डिसकस कर रहें उस बात कर रहें तो बच्चे को आप पढ़ाई गेम यह सब एक ही जैसे एक enjoyment है राइट बच्चे को किचन में ले लिए जीएगा काना पकाते हो यह देखो पानी में चावल डाला यह पग गया इस इस साइन्स राइट प्याश काटा उसमें से आपको जो आ रहें के मिकल बाहर वो दिखेगा नहीं बट उससे आंकों से पानी आ रहें इस साइन्स ममा एवरीडे यूजिं साइन्स इन हर किचन सो वही साइन्स क्लास में पढ़ रहे हो कलाब भी समझ जाओगे यही समझने के लिए तो स्कूल जा रहे हो बिल्कुल फ्री कर दो पढ़ाई को लेकर यह माक्स वाक्स परसंटेश को मारो गोली पहले तब बहुत अच सब्सक्रांइच कर सकते हैं जिस तरह माम ने कहाँ कि बच्चों को बढ़ाई को लेकर कि एक बिल्कुल फॉर्स नहीं करना काम और पढ़ाई जो है जो खेलना कूदना है वो सब अक है तरह परेंस आपने बताया कि पच्चों को अलग कर समझाते हैं कि बहुत्या बहुत कर जना पड़ेगा नहीं तो फेल हो जाओगे यह हो और बच्चों के अंदर टाइन संझा सकते हैं उनके खेलने के लिए उनको separate time दे दिया उसके बाद पढ़ने के लिए अगर टीनेज बच्चों की बात करें तो क्योंकि टीनेज बच्चों का एक ऐसा surrounding है वो अपने पीर गृप में रहते हैं उनकी अपने अलग फ्रेंड्स हैं तो जिनसे वो कि यह सादा connect करता है एक एच पर जाते मैं जान्ट पाहंगे क्या reason हो सकते हैं एक जब भी स्कूल जाने से बना करें क्योंकि उसको पढ़ाई का उतना डर नहीं होगा जितना चोटे बच्चे को होगा तो हो सकता है कि पढ़ाई कारण ना हो और क्या कारण हो सकता है और पेरेंस वो चीज कैसे जाने और अपने बच्चे से बात कैसे करें भी किया है एक चलास में 40 बच्चे है तो, 40 unique souls उर चालीस बच्ची की रूप में है Unique expression of the nature, unique expression of the universe समझ में आरहे हैं दोस्तों एक दुपती को जो देख रहे हैं दीपती के द्वारा universe एक लेवल पर express कर रहे है एक लेवल आपके द्वारा यह यूनिवर्स एक्सप्रेस कर रही है यह पूरा आपने आपको उनिवर्स हमेशा इतनी सारे उन्प के द्वώρα आपने आपको एक्सप्रेस कर रही है तो वापस पॉइंट पर आकर क्लास में यह 40 बच्चे हैं वो 40 महोर्णत आत्मा हैं अपनी अपने युनिकने साथ जनम लिया रैट बट हम उनकी युनीकनेस को देखनेवाला को देखने वाला तो कोई है नहीं वो बाद की बात हैं लेकिन 40 को एक साथ बिठाया उनको एक सिस्टम पगडाया ये बुक्स ये पांच यह पांच बुक्स दस बुक्स पढ़ना है इतना परसंटेज लाना है परसंटेज आते ही नेक्स्ट क्लास में जाओगे एक रोबोट की तरह मेशिन में डाल बट हो सकते हैं उसमें एक लतामंगेशकर हो एक बालसुब्रमण्यम हो यानि एक सिंगर हो ना मतलब यूनिवर्स इसकी इस चेतना शक्ति को म्यूजिक के द्वारा कोई अपना जीवन को व्यक्त करने आया हो एक डैन्स के द्वारा आया हो यह कुछ और बनने के लिए आया हो ड्रॉइंग आर्ट पेइंटिंग या केती बाड़ी यह सब एक्स्प्रेशन्स ही है वो सब कुछ आये हैं लेकिन उसका जो यूनीकनेस है उसको सपोर्ट मिलेगा तो बच्चे अपनी ब्लूप्रिंट को या अपनी लाइफ प्लान को पकड़कर आगे बढ़ेगा लेकिन अब यहां पर आकर उसको वह माक्स लाना होगा क्योंकि उस क्लास में 90% जो माक्स ला रहे बच्चा उसका अलग लाइफ प्लान है और यह रिमैनिंग 39 बच्चे का अलग प्लान है बट इन 39 को इसकी पीछे बागना पड़ रहे हैं क्योंकि उसके साथ कॉम्पटीशन करना पड़ रहे हैं यह अपना चोड़ लिए फिर इसके साथ भाम रहें कब तक बढगेंगे बच्चे क्यूंकि वो तो उनके कामी नहीं है हम जैसा एक फिछ को बोलेंगे पानी में रहने वाली मुटिक बोलेंगे तुम पेड़ पे चढ़ जाओ रैड नहीं हो पएगा पेड़ पेच्ढ़ने वाली एक महोरनत आत्म है वो अपनी ब्यूटिफुल प्लैनिंग के साथ ही आया है वो 90 परसिंट आया तब भी सक्सेस यह सक्सेस की डिफनेशन पहले अटा दो सक्सेस वहां नहीं है बड़े-बड़े ऑफिसर्स में बड़े-बड़े सीट्स में बैटकर एसी वंस किम गूरो उपने में सक्सेस नहीं है सो सईटिटी के डिफनेशन को शौताना है अहर पल इतना आर्शन दोसक्स है रिकücht अपुलर भी हो सकता है चूटा सा उन्हों काम करने वाला भी हो सकते लीए प्राइम मिनिस्टर भी हो सकता है तो इसलिए जिस परपस के लिए बच्च जनम लिया है अपने जिस लाइफ टाइम ले पर लाइफ। निए ब्लॉप्रिंट के साथ उसको सपोर्ट करेगा उस पहचान साहिए गार बात जारोंत्या तो इसे उनीक्नेस को समझना पड़ेगा बहुत बाकुवी से आपने शिपलतन चाहिए जान ना जो हमगी जैसे जो चैनेज़ बच्चे बच्च को होते हैं उनकी लाइफ में एसी सुनेशन चल रही होती है और पेरेंस उनसे किस तरह क्रवाने साथ रहने से मना कर रहे हैं तो था किया रिजन हो सकता लेस बैसिकली क्या है बच्चे अपने फ्रेंड्स के साथ हाथ रहने से मना मत करिएगा प्रेंड्स के साथ रहने से वह एकस्फ्रस कर पाता है अपने अपने अधर्विज यह एदि फ्रैंड्स के साथ भी आप मिलने नहीं देंगे फिर वो आपके पास तो बोलेगा ही नहीं आपके पास दर्वाजा बंद पड़ाओ मिलेगा उसको क्योंकि हर जगा पर आपको फीर ही नजराएगा तो उसका सुनने से पहले ही आप फीर फील करोगे आप क्या शब्द बोल रही हो नहीं आपकी इच और एवरी एमोशन को नरो मत बल्कि फ्रेंड के साथ रहने से वह बच्चा खुल जाएगा ओपन रहेगा नेंबर नेंबर टू जो प्रश्ण पुट अप किया है बैट की बात करने से सबसे पहले उसकी प्रॉब्लम क्या चल रहा है एक तो कुद आप सेंस कर पाएंगे तो उस पॉइंट को सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो इसलिए उनसे अराम से किस डंग से वह बच्चे बात करेगा कौन सा टॉपिक उसको कमफटबुल लगेगा उस टॉपिक को लेकर पहले उसको बिठा दीजिए आपका कुछ कहने से पहले उसको सुनिएगा जितना आप उसका सुनेंगे सम ओपन हो गया वह बच्चे की अनर्जी आपके साथ कनेक्ट हो गया फिर वह बताना शुरू करेगा तब आप कुछ हेल्प कर पाए तो पहले आप बच्चे को सुन लीजिएगा कहीं बार हो सकता है जब आप बच्चे से कुछ पूचेंगे वह ऐसा शब्द यूज कर सकते ह आपको इगो हाट भी हो सकते हैं अपने क्या किया पेरिंट्स को ऐसा बोलते हैं आपकी फिर एमोशनल बैक्ग्रोंड पूरा वापस आएगा हम बच्चपन से आपके साथ इतने मनी लगाया इतना टाइम लगाया हम अपने आपको भी चोड़के आपके ऊपर लगाया लेक से बाहर आजो पहले अपना चोड़कर बच्चे का आप कुछ नहीं दे पाओगी राइट वुस लेवल से पहले हैंडिल करना सीखो फिर बच्चे से पूछ यह क्या हो रहे हो सकते हैं पूछने के बाद वह और्गमेंट में भी बदल सकते हैं इट्सों के हर डिसकर्षन स् चिला करने दो लेट हीम ओपन तेमसेल्स लेट देम राइट सो उन लोग को खुलने दो एक्सप्रेस करने दो उनको स्पेस दे दो आप लो गलती है करके कभी भी उंगली नहीं उधाना टीनेजर से यह तुम गलत कर रहे हो वो कही गुना और ज्यादा करेंगे उनका पुर इसकी जगह ऐसा करके देखने से कैसा लगेगा यह पेरेंट्स तब कह पाएंगे जब पेरेंट्स की अंदर पेशन्सी है पीरलेस है तब भी मैं बार बार यही घूम फिरकर वहीं जाओंगी पेरेंट्स यह पास पेशन्सी है तो बहुत अच्छा से हैंडल करेंगे नैच जानना है कि उनके साथ उनकी लाइफ में क्या चलिए यह पेरेंस को गहना चाहिए और पेशच्छ बहुत जाता सवदूरी है और वो पेशिय्ट्स विच्छु एपेरे में जानना चाहोंगी कि अपने बच्च्चे के लिए किस तरह से पूरी लाइफ प्रवरिश में उसक करते ही ऐसे करते हैं थो बच्चे जो है पेरेंट्स worrying फॉलो करते तो जितना भी ध्यानी दोस्त है आपकी गर में वाको बच्चे को बीधियान सिकाई यह ध्यान सिकाना मतलब जबरदस्ति मत करें आप ध्यान में मैंचिमम ट Helsy बच्चे की सामने ध्यान करते हुए जितना वो देखेगा उसको एक नैचरल रोटीन में प्रोसेस लगेगा और दीरे-दीरे सोने से पहले जैसा फाइव इयर्स के बाद धीरे-दीरे ध्यान सिकाना शुरू करिये सोने से पहले फाइव मिनिट्स आप ध्यान में बिठा दीरे-दीरे उस समय को बढ़ाई है कहीं सारे पेरिंट्स बोलते हैं बच्चे को बोलते हैं वो करते नहीं है तो एकदम सीरियस बनके ध्यान करो यह वो करके बड़े-बड़े बाते नहीं करना विड़े एक हम खेल खेलते हैं आंक बंद कर लेते वाव अब क्या दिख रह सिरियस बढ़े तो इन दोनों के बीच कर दीवार तोरकर आप बच्चे बनकर हर चीज में खेल बना दो बच्चे आपका क्यों नहीं सुनेगा आपका ही सुनेगा पीचे छोड़ेगा भी सब्सक्वाइं करना सिखाए और जहां पर यह meditation sessions हो रहें वहां ले जाईए अपने साथ और इन बच्चे की जो ग्रूप में सेशन्स चलता रहते हैं उसके साथ जोड़ दीजिए चोटे-चोटे बुक्स उनकी एज की एकॉर्डिंग ली चोटे-चोटे बुक्स पढ़ना बच्पन से ही आदत डाल दीजिए और सो आप जैसा एक ध्यान कर रहे हो पीए सेस्म के साथ जुड़े आत्म घ्यानी बन गया एनर्जी लेवल का काम करिएगा एनर्जी लेवल पर बहुत कुछ कर सकते उसके लिए आपको एकदम स्टेबल एंड शान्त रहकर बच्चे सोते वक्त भी आप जो भी मेसेज देना चाहते हैं न्यूट्रल रहकर ना मदर ना आसान करोगे गुना बंदेव आप खुद एक आत्मस्तिती में रहकर बच्चे की माते पर हाथ रखके सोते वक्त उसको एक मेसेज देदो बच्चा एक आत्मा हो आप अपने आप में परिपूर्ण हो यूर आसम आप जैसा भी हो एकदम मस्त किसी की प्लीज किसी को सो एंजॉय और लाइफ करके उसको मेसेज देदो जितना जॉइफूल पेरेंट्स रहेंगे उतना बच्चे को एवरी डेय आप ये काम करिएगा तो उसको मेसेज मिलेगा और उसके अकॉर्डिंग लिव बच्चे में ट्रांसुरमेशन भी आएगा तो बहुत कुछ कर सकत इस तरह की बच्चे के साथ बच्चों के अंदर पॉजिटिव एमोशन बहुत जादा फ्लो होंगी अगर पीरिंट पॉजिटिव बोलते ही एक चीजा और याद आया कि लुइस लिए की लुइस लिए लो यू-ई-स-e-l-e-s-e-l-e-s-e-l-e-s-e-l-e-s-e-l-e-s-e-l- जो साउंड में उस एफिरमेशन को लूप में लगाकर फुल नाइट चला के देखिएगा पॉटिव बंडेस तक पेरेंट्स को तो बड़े को तो सुनना ही सुनना है बेडरूम में चला कर पूरी रात भी उसको चलाने से वह अंदर प्रोग्राम भी चलता रहेगा उसकी बहुत बड़ेगा पॉजिटिव एफिरमेशन बार-बार सुनने से भी दोराने से भी यह सभी के रिकमेंड़ है पेरेंट्स को भी और बच्चे जिस बेडरूम में सो रहें चला के चोड़ने का आदत डालिएगा और यदि वह या म्यूजिक्स वंडरफुल म्यूजिक्स एवरी दे म्यूजिक लगाकर एक एम्बियंस बनाइए उसकी रूम में एक अच्छा खुश्बो वाला इस तरह की पीस आफ माइंड को उसको क्रियेट करियेगा तब सपोर्ट मिलेगा उस बच्चे को अच्छा एटमा स्पीर में ग्रो करने के लिए वाम एक करने परवरिष को बच्चो की परवरिष करने के इस प्रॉसेस को इन ज्वा लिए दाए कि उनको समझ हो उनकी उनसे बात करनी चाहिए और टीनेज बच्चे भी मना करते हैं स्कूल जाने के लिए या कोई भी रीजन हो सकते हैं बच्चों से बैठ कर बात करना बेहत ज़रूरी है और किस तरह एक spiritual parenting करकर आप बच्चों को उनके सारे positive emotions उनको दे सकते हैं उनके सारे negative emotions बहाराने में उनकी help कर सकते हैं इस कारिक्रम के लिए इतना ही बनी रही है PMC Hindi के साथ नमस्कार